हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। आज के इस वीडियो में देखेंगे अपन NAS 2024 राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे कक्षा छठवीं विषय गणित का आठवां सप्ताह का पेपर अपन इसमें सॉल्व करेंगे। तो चलिए यहाँ पर अपना पहला क्वेश्चन क्या होता है, संख्या 208 को इस प्रकार भी लिखा जा सकता है, यानी कि 208 को और किस तरीके से लिखा जा सकता है ये अपन को बताना है। जैसे कि अपन को जोड़ तो आते ही होगा, अगर 200 में 8 जोड़ दें अपन तो 208 बन जाता है, तो यहाँ पर वैसे ही किया गया है, तो ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। अगर आपको इसकी पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का नाम है Jeet For You. इसकी पीडीएफ, अ, मतलब इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अगर वो ड-, अ, वहाँ से ओपन नहीं होती है तो आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं Jeet For You, वहाँ से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। आगे चलिए, अगला क्वेश्चन क्या है अपना, एक फुटबॉल स्टेडियम में 8300 लोगों को बैठने की क्षमता है, परंतु हर चौथी सीट पर लोगों को बैठने के निर्देश प्राप्त हुए हैं, यानी कि 3 सीट आपको खाली छोड़नी है, चौथी सीट पर आपको बैठना है। हुए इस निर्देश के अनुसार अब कितने लोगों को स्टेडियम में प्रवेश दिया जा सकता है। चलिए अपन देखते हैं कितने लोगों को प्रवेश दिया जा सकता है। अपन को क्या करना है, 8300 में हर चौथी सीट पे है ना, तो यहाँ पर अपन 4 का भाग दे देंगे। यहाँ पर अपन 4 का भाग दे देंगे तो पहले 2 बार जाएगा, यहाँ पर 8 आ जाएगा, ठीक है ना, वहाँ पर क्रॉस, यहाँ पर 3 उतारेंगे, इसमें भाग नहीं जा रहा तो 0, यहाँ पर एक और 0, सात चौको अट्ठाईस, सात बार चला जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर अब 2 बचेगा, 2 बचेगा, यहाँ पर 0 उतार लेंगे तो अब क्या होगा, चार पंचे बीस, दो हज़ार पचहत्तर। टोटल कितने व्यक्ति बैठेंगे, 2075। तो कौन से ऑप्शन में अपन को दिया गया है 2075, डी वाले ऑप्शन में अपन को सही आंसर दिया गया है। कितना आ जाएगा, 2075। ओके, आप कोई डाउट और कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर कमेंट नहीं कर पा रहे हैं तो मेरा Instagram भी ज्वाइन कर लेना। Instagram की आईडी मैं अभी आपको बताऊंगा। आपकी गणित की पुस्तक के मिलने वाले दो किनारों कौन सा समकोण बनाते हैं। दो किनारे अपन अपनी गणित की पुस्तक के मिलाते हैं तो अपन को क्या बनता है, समकोण बनता है। क्या बनता है, समकोण। ओके, तो चलिए आगे चलें। आगे क्या है, 6 मीटर लंबी पट्टी को से 30 सेमी माप की कितनी बराबर पट्टियां बन सकती हैं। तो अपन को तो एक बात ये हो-, मालूम होनी चाहिए कि जो 1 मीटर होता है वो 100 सेमी से मिलकर बना होता है। कितने सेमी से मिलकर बना होता है, 100 सेंटीमीटर बोल सकते हैं या सेमी बोल सकते हैं, ठीक है ना। 1 मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, 100 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर कितना दिया गया, 6 मीटर, यानी कि 600 सेमी, ठीक है। ये अपन को याद रखना है। तो ये याद हो गया, 600 सेमी आ गया अपना, और 30 सेमी की माप की बनाना है अपन को पट्टी, तो अपन अब इसमें 600 में 30 का भाग दे देंगे, ठीक है ना। तीस का भाग देंगे जीरो से जीरो, तीन दूनी छः, टोटल आंसर क्या आ गया अपना बीस। ऐसा समझ में नहीं आया है आपको तो सीधे ही ऐसा भाग करके अपन देख सकते हैं। यहाँ पर छः सौ लिख देंगे, यहाँ पर तीस लिख देंगे। काटना तो आता होगा तो एक जीरो से पहले एक जीरो अपन यहाँ पर देखो काट के मैं बता रहा हूँ, अपन लिख देंगे छः सौ अपॉन तीस, आपको आसानी हो। एक जीरो से पहले एक जीरो काट देंगे। अब अपने पास बचा है साठ बटे तीन, तीन का पहाड़ा तो आपको आता होगा क्योंकि तीस का पहाड़ा तो पहले नहीं आएगा अपन को। अब तीन दूनी छः, कितने, तीन दूनी छः, यहाँ पर छः में पूरा पूरा चला गया, ये जीरो बचता है अपना यहाँ पर आ जाता है। आपको ध्यान देना तीस धम्मा, तीन धम्मा तीस होता है और बीस बार पढ़ेंगे अपन को तो साठ आ जाएगा। सीधी सीधी बात अपन को याद रखनी है, तो बीस आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगर कोई भी बात आपको समझ में नहीं आएगी तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। आगे चलें, अगला है अनिल ने बामुन लड्डू बनाए, उसमें छह प्लेटों में बराबर बराबर लड्डू रखे, शेष बचे लड्डुओं की सही संख्या को दर्शाता है। तो अपन को शेष लड्डुओं की संख्या बतानी है, तो इसमें भी अपन क्या करेंगे, 52 यानी कि बामुन में अपन क्या करेंगे, छः का भाग दे देंगे। तो छः का पहाड़ा पढ़ेंगे, छः कम छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, छः चौके चौबीस, छः पंचे तीस, छः छः छत्तीस, छः सात बयालीस, छः सात बयालीस, छः आठ अड़तालीस, ठीक है ना। यहाँ पर कितना आ गया अड़तालीस। अब अब आगे पढ़ेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, यहाँ पर इसमें से एक आंसर ले लेंगे तो बारह, बारह में से आठ जाएंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा, शेष चार बचेगा। अब चार में से चार जाएगा तो यहाँ पर क्या बचेगा, जीरो। तो यहाँ पर जो शेष बच रहा है अपन को वही चाहिए, ये वाला नहीं चाहिए, ठीक है ना। जो शेष बच रहा है चाहिए, ये तो भागफल होता है, शेष फल होता है, ये भाजक होता है, ठीक है ना। ये तो आपको मालूम होगा शेष कितना बचा, चार, तो आंसर क्या हो जाएगा, चार। आगे चलें अब, आप चलिए अगला क्वेश्चन है, अंकों दो चार छः तीन एक से प्रत्येक का केवल एक बार प्रयोग करते हुए पांच अंकों की बनाई जा सकने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर बताना है। तो देखिए यहाँ पर सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या अपन बना लेंगे पांच अंकों की, उसमें से कौन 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 सा यहाँ पर देखिए इस्तेमाल करें। सबसे बड़ी बनाना है तो सबसे पहले छः लिखेंगे, उसके बाद चार लिखेंगे, उसके बाद तीन लिखेंगे, उसके बाद दो लिखेंगे, उसके बाद एक लिख देंगे। और सबसे छोटी बनानी है तो पहले एक लिखेंगे, फिर दो लिखेंगे, फिर तीन लिखेंगे और फिर चार लिखेंगे और फिर छः लिख देंगे। इनमें से इनको माइनस कर देंगे तो अपना क्या आ जाएगा, यहाँ से एक हासिल लेंगे तो यहाँ पर ग्यारह हो जाएंगे, यहाँ पाँच बचेंगे, ठीक है ना। पाँच, यहाँ पर फिर से ग्यारह बची तो ग्यारह में से चार गए सात बचेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर दो बचे तो बारह हो गए, बारह में से तीन गए, यहाँ पर नौ बचेंगे, यहाँ पर तीन बचे, तीन में से दो गए, यहाँ पर एक बचेगा, यहाँ छः में से एक गई, यहाँ पर पाँच बचेगा। इक्यावन नौ सौ पचहत्तर टोटल आंसर कितना आया, इक्यावन नौ सौ पचहत्तर किस में दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, इक्यावन नौ सौ पचहत्तर, ठीक है ना।
आगे चलिए, तो ये देखिए मैंने इंस्टा आईडी का बोला था आपको, मेरी इंस्टा आईडी है जिसमें लिखा है जितेंद्र जीरो छः जीरो छः। इसको आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से भी आप डायरेक्ट जा सकते हैं। ओके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे चलिए, दवाइयों को बक्सों में भरा गया है और ऐसे प्रत्येक बॉक्स का भार छः किलोग्राम पाँच सौ ग्राम है। एक वैन में जो 975 किलोग्राम से अधिक का भार नहीं ले जा सकती, ऐसे कितने बक्से लादे जा सकते हैं? तो देखिए अगर अपन इसको छः पॉइंट फाइव लिखेंगे, सिक्स पॉइंट फाइव, तो आप पे इसका भाग देते नहीं बनेगा। अपन को लगभग में आंसर लेता आएंगे तो आपको भाग बन जाएगा। तो छः का भाग अपन 975 में दे देंगे तो लगभग 162 आता है, ठीक है ना, लगभग। तो इतना तो इसके करीब करीब आंसर होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। इसके सबसे करीब कौन सा है, 150 है, ठीक है ना, सबसे करीब कौन सा है, 150, यानी कि 150 है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, 150 हो जाएगा, ठीक है ना। आप भाग देकर भी देख सकते हो, पूरा पूरा अगर आप पे 6.5 का भाग देते बन जाए तो पूरा सेम टू सेम आंसर आ जाएगा। अब चलिए, एक कालीन शहर में तीन व्यक्ति सात कदम उठाकर चलना प्रारंभ करते हैं। उनके कदमों की लंबाई क्रमशः 40 सेमी, 48 सेमी और 45 सेमी, यानी कि 40 सेमी, 48 सेमी और 45 सेमी। इनमें से प्रत्येक न्यूनतम कितनी दूरी चले कि पूरे पूरे कदमों में तय हो जाए। दूरी पूरे पूरे कदमों में तय हो जाए तो अपन को क्या करना है, 40 और 48 और 45 के गुणनखंड निकाल लेने हैं, यानी कि लघुत्तम समापवर्तक अपन को ले लेना है एक साथ। तो इनका लघुत्तम समापवर्तक क्या आएगा मैं आपको बता देता हूँ। दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे पाँच, इतना आएगा, ठीक है ना। इसका गुणा करेंगे तो कितना आएगा, पाँच ती पंद्रह, पंद्रह ती पैंतालीस, पैंतालीस दूनी नब्बे, नब्बे दूनी एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी दूनी तीन सौ साठ, तीन सौ साठ दूनी सात सौ बीस। तो सात सौ बीस अपन को डी वाले ऑप्शन में दिया गया है, ये अपना आंसर आ जाएगा सात सौ बीस। ओके, आगे चलिए, एक व्यक्ति अपनी प्रारंभिक स्थिति आने के लिए एक ही दिशा में कितनी घूमेगा। देखिए एक व्यक्ति है, ये मान के चलो यहाँ पर व्यक्ति है, इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक घूमने के लिए कितना चलना पड़ेगा। देखिए इसको अपन चार भागों में अपन बांट दें तो ये एक समकोण हो जाता है, दो समकोण हो जाता है, तीन समकोण हो जाता है, चार समकोण हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर आपको मालूम होना चाहिए जो समकोण है वो नब्बे डिग्री का होता है, और, और ऋजु कोण है 180 डिग्री का होता है, और जो संपूर्ण कोण है 360 डिग्री का होता है, ठीक है ना। ये आपको मालूम होना चाहिए। तो यहाँ पर बोला गया है चार समकोण यानी कि 360 डिग्री घूमेगा तो अपनी सेम जगह पे आ जाएगा। दो ऋजु कोण 180 180 कितना हो गया 360, और संपूर्ण कोण तो 360 का होता ही है। एक संपूर्ण कोण घूमेगा, चार समकोण घूमेगा, ठीक है ना, दो ऋजु कोण घूमेगा। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, उपरोक्त सभी। आपको याद होना चाहिए, ठीक है ना, उपरोक्त सभी आपका आंसर आ गया। आगे चलिए, राजू के पास 30 पेन है, सोहन के पास 60 पेन है, रहीम के पास 90 पेन है। पाँच महीने बाद राजू ने 10, सोहन ने 20 और रहीम ने 30 पेन प्रयोग कर लिए। प्रत्येक पेनों की कौन सी भिन्न प्रयोग की है? तो देखिए यहाँ पर अपन भिन्न बनाते हैं। 30 में से अपन ने कितने प्रयोग किए, 10 प्रयोग कर लिए, ऐसे नहीं है, अपन ने पहले 30 थे अपने पास, उसमें से अपन ने कितने प्रयोग कर लिए, 10 प्रयोग कर लिए। इसके बाद इसके पास कितने थे टोटल, साठ थे, साठ में से उतने किसने प्रयोग कर लिए, 20 प्रयोग कर लिए। आगे अब इसके पास टोटल कितने थे, 90 थे, 90 में से इसने किसने प्रयोग कर लिए, 30 प्रयोग कर लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर इसको सॉल्व करेंगे अपन तो वन अपॉन थ्री आता है टोटल पूरा आंसर, सभी का आंसर। इसको काट देंगे, तीन आ जाएगा यहाँ पर, दो दो तिहाई छः, ऐसे तीन एकम तीन और तीन तिरका नौ आ गया ना, एक बटे तीन एक बटे तीन। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, एक बटे तीन पेन प्रयोग कर लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक बार और देख लीजिए, इंस्टा I D है, यहाँ से अगर कमेंट नहीं कर पा रहे हैं वीडियो के नीचे तो आप डायरेक्टली इंस्टा पे मैसेज कर दीजिए, मैं हर एक मैसेज का रिप्लाई तुरंत देता हूँ, आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।